हेलो नमस्कार दोस्तों, टाइम्स COMPETITIVE CLASSES के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज है 12 जनवरी और 12 जनवरी के Current Affairs के जितने भी महत्वपूर्ण सवाल बन सकते हैं परीक्षा की दृष्टि से, वो वो सभी सवाल मैं आपके सामने लेके आया हूँ और उससे संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण तथ्य बन सकते हैं उस सभी के बारे में मैं आपको बताऊँगा। इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहें और अगर यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ना कर, करना ना भूलें और वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर करें अगर आपको अच्छा लगे तो। और आज की क्लास का Pdf File मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं, स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करते हैं एक मोटिवेशनल कोट के साथ जो आपको ऊर्जावान बनाएगा, आपके चेहरे पर मुस्कान लेके आएगा, आपकी तैयारी को एक नई दिशा में ले जाएगा। विकल्प बहुत मिलेंगे मार्ग भटकाने के लिए, विकल्प बहुत मिलेंगे मार्ग भटकाने के लिए, संकल्प एक ही काफ़ी है मंजिल तक जाने के लिए। मैं आपको बता दूं कि बहुत ऐसे लोग मिलेंगे जो आपको कहेंगे तुमसे ना हो पाएगा, लेकिन आपको अपने लक्ष्य की ओर ध्यान रखना है और अपने लक्ष्य की ओर बढ़ना है। चलिए चलते हैं, आपको सवालों की दुनिया में ले चलते हैं। ये रहा आपके सामने पहला सवाल, प्रतिवर्ष विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो आपके सामने ऑप्शन है 6 जनवरी, 8 जनवरी, 9 जनवरी, 10 जनवरी। तो इसका सही जवाब है 10 जनवरी। 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। 10 जनवरी को ही क्यों? 10 जनवरी, 10 जनवरी 1975 को, 10 जनवरी 1975 को पहला विश्व हिंदी सम्मेलन नागपुर में हुआ था। नागपुर महाराष्ट्र में, नागपुर महाराष्ट्र में पहला विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था, जिसमें 30 देश भाग लिए थे। 30 देशों ने इसमें भाग लिया था और उसी दिन से 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, अगर जी बात करें विश्व हिंदी सचिवालय का मुख्यालय कहाँ है? विश्व हिंदी सचिवालय का मुख्यालय मॉरिशस में है। मॉरिशस में विश्व हिंदी का मुख्यालय सचिवालय का मुख्यालय है। मॉरिशस की राजधानी कहाँ है? पोर्ट लुइस है। तो चलते हैं अगले सवाल की तरफ। जितने भी फरवरी के महत्वपूर्ण सवाल बन सकते हैं वो सभी के बारे में बात करेंगे। विश्व ब्रेल दिवस कब मनाते हैं? तो विश्व ब्रेल दिवस 4 जनवरी को मनाया जाता है। विश्व ब्रेल दिवस 4 जनवरी को मनाया जाता है। प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? तो मैंने हाल ही में बताया कि प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को, 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस। पराक्रम दिवस कब? पराक्रम दिवस 23 जनवरी को, 23 जनवरी को पराक्रम दिवस मनाया जाता है। सुभाष चंद्र बोस की याद में ये मनाया जाने लगा है पराक्रम दिवस। राष्ट्रीय बालिका दिवस, तो राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी, 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में मनाया जाता है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस, तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी, 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस। क्यों? क्योंकि 25 जनवरी 1950 को ही राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग, भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना हुआ था। ठीक है, उसी दिन से राष्ट्रीय मतदाता आयोग मतदाता दिवस मनाया जाता है। चलिए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। ये रहा आपके सामने दूसरा सवाल, एशियाई अवसंरचना निवेश बैंक का उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ठीक है, तो आपके सामने ऑप्शन है विवेक जौहरी, अशोक लवासा, उर्जित पटेल, रघुराम राजन। तो इसका सही जवाब है उर्जित पटेल। उर्जित पटेल को ही एशियाई अवसंरचना निवेश बैंक का उपाध्यक्ष नियुक्त किया है। अब मैं आपको बताता हूँ इस बैंक के बारे में।
Asian S Asian infrastructure investment bank. Asian infrastructure investment bank चीन की बैंक है। कहाँ की बैंक है? चीन की बैंक है। और इसका उपाध्यक्ष उर्जित पटेल को अगले तीन वर्षों के लिए बनाया गया, अगले थ्री इयर्स के लिए इसका अध्यक्ष बनाया गया है। और उर्जित पटेल कौन है? उर्जित पटेल भारतीय रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं उर्जित पटेल, ठीक है। तो आई होप ये सवाल आपको समझ में आया होगा कि एशियाई अवसंरचना निवेश बैंक का उपाध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है। तो चलिए आपको बताते हैं चीन के बारे में। ये मैप में बताता हूँ, थोड़ा इसको मैं जूम करके बताता हूँ कि चीन, ये रहा चीन, ये पूरा चीन है। ये जितना दिख रहा है आपको येलो कलर का, ये पूरा क्या है? ये चीन है, ये चीन है। और चीन की राजधानी आपको मैं दिखा दूं, ये रहा चीन की राजधानी बीजिंग, चीन की राजधानी बीजिंग है, ठीक है। और चीन की मुद्रा क्या है? रेमेनबी है। चीन की मुद्रा रेमेनबी, रेमेनबी चीन की मुद्रा है। और यहाँ के राष्ट्रपति शी जिनपिंग हैं, शी जिनपिंग तो यहाँ के राष्ट्रपति हैं। चलिए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी का उपाध्यक्ष कौन है? न्यू डेवलपमेंट बैंक का उपाध्यक्ष आपके सामने अनिल किशोरा। कौन है? Anil Kishora national sorry new development bank के उपाध्यक्ष हैं। अभी के उपाध्यक्ष अभी बताएं कौन बने हैं? अनिल किशोरा। और अनिल किशोरा कहाँ के हैं? भारतीय मूल के व्यक्ति हैं, ठीक है। और एनडी में, एनडीबी में कुल नौ सदस्य देश हैं, ठीक है। और इसमें नवीनतम सदस्य जो देश शामिल हुआ वो मिस्र है। कौन है? मिस्र है। और एनडीबी की स्थापना 2014 में हुई, 2014 में। और ये ब्रिक्स बैंकों, ब्रिक्स देशों का बैंक है, ब्रिक्स देशों का ये बैंक है। ब्रिक्स में कौन कौन से देश शामिल हैं? तो ब्रिक्स में हो गया ब्राज़ील हो गया, रसिया हो गया, इंडिया हो गया, चाइना हो गया और साउथ अफ्रीका, ये सारे देश इसमें शामिल हैं। और ये इसमें अभी कुल वर्तमान में कितने सदस्य देश हैं? नौ हैं। और इसके इसमें शामिल होना होने वाला नया सदस्य देश है कौन? मिस्र है। संयुक्त राष्ट्र के महासचिव कौन है? तो संयुक्त राष्ट्र महासचिव के महासचिव एंटोनियो गुटेरेस हैं, ठीक, जो ये पुर्तगाल के हैं। कहाँ के हैं? पुर्तगाल के, पुर्तगाल के हैं। और संयुक्त राष्ट्र संघ का स्थापना कब हुआ है? चौबीस अक्टूबर, चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को, उन्नीस सौ पैंतालीस को। इसलिए चौबीस अक्टूबर को ही संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना वर्ष के रूप में भी मनाया जाता है। एशियाई विकास बैंक एडीबी का उपाध्यक्ष कौन है? तो अशोक लवासा। एडीबी के उपाध्यक्ष कौन है? अशोक लवासा। एडीबी का स्थापना कब हुआ है? उन्नीस सौ छियासठ में। एडीबी की स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ छियासठ में, ठीक है। और इसका मुख्यालय कहाँ है? फिलीपींस में, फिलीपींस में इसका मुख्यालय है मनीला में, ठीक। आईसीसी, आईसीसी के अध्यक्ष कौन है? तो आईसीसी के अध्यक्ष Greg Barclay, Greg Barclay ICC के अध्यक्ष हैं। और आईसीसी का मुख्यालय कहाँ है? दुबई में। आईसीसी का मुख्यालय दुबई में है। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ नौ में, आईसीसी की स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ नौ में। और इसका मुख्यालय दुबई में। चलिए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। ये रहा आपके सामने तीसरा सवाल।
हाल ही में गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2022 में किसे best actor in drama, best actor in drama के लिए चुना गया है? तो पहले मैं इसको, इस अवार्ड के बारे में बताता हूँ कि golden globe award Los Angeles में दिया जाता है, लॉस एंजल्स अमेरिका में दिया जाता है और ये 79 नंबर का अवार्ड है, 79 नंबर का अवार्ड है और इसमें बेस्ट एक्टर इन ड्रामा में दिया गया है ये अवार्ड विल स्मिथ को, विल स्मिथ को ये, ये, ये अवार्ड इसको मिला है। और ये कितने नंबर का अवार्ड है? 79 नंबर का अवार्ड है। ये अवार्ड कहाँ दिया जाता है? तो लॉस एंजल्स में दिया जाता है। आई होप ये सवाल आपको समझ में आएगा। चलिए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। ये रहा आपके सामने चौथा सवाल। जनवरी 2022 में देश के तिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? 73 नंबर के शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो पहले मैं आपको बता देता हूँ कि भारत के पहले शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन थे? तो विश्वनाथ आनंद। विश्वनाथ आनंद जो है ये पहले भारत के शतरंज ग्रैंड मास्टर हैं और इससे पहले ही भारत का राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड मिला था। पहला अवार्ड पाने वाले कौन थे? विश्वनाथ आनंद। और इसकी पुस्तक का नाम है माइंड मास्टर। इसकी पुस्तक कौन सी पुस्तक है? माइंड मास्टर है। और ये अभी जो वर्तमान में भारत में जो तिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बने हैं वो है आपके सामने भरत सुब्रमण्यम। कौन है? भरत सुब्रमण्यम। ये रहा ये फोटोस, भरत सुब्रमण्यम 73 नंबर के भारत के चेस ग्रैंड मास्टर बने हैं। चलिए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। भारत की पहली महिला शतरंज खिलाड़ी कौन बनी है? कौन थी पहली शतरंज खिलाड़ी कौन थी? तो विजय लक्ष्मी। भारत की पहली महिला शतरंज खिलाड़ी विजय लक्ष्मी। विश्व के सबसे युवा शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन है? ये हैं अभिमन्यु। ये भारतीय मूल के अमेरिकी व्यक्ति हैं, ठीक है। ये सबसे और विश्व की सबसे युवा ग्रैंड मास्टर हैं। हर्षवंती बिष्ट, ये नाम आप लोगों के सुना होगा, मैंने पिछले क्लास में बताया था। हर्षवंती बिष्ट ये भारतीय पर्वतारोही संस्थान की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। और भारतीय पर्वतारोही संस्थान कहाँ है? तो उत्तराखंड में है, ठीक है। ये सवाल आप याद रखें क्योंकि ये सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहली महिला अध्यक्ष बनी है भारतीय पर्वतारोही संस्थान की। चलिए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। ये रहा आपके सामने पांचवा सवाल। हाल ही में किस देश में कृत्रिम सूर्य का सफल परीक्षण किया गया है? ठीक है, सफल परीक्षण किया गया है जिसे experimental advance super conducting tokamak नाम दिया गया है, ईस्ट नाम दिया गया। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। आने वाले कोई भी एग्जाम हो आपका, चाहे एनटीपीसी हो, एसएससी सीजीएल हो या बैंक का एग्जाम हो, ये सवाल पूछे जाने की प्रबल संभावना है। आप ऐसा जान सकते हैं कि नई नई चीज़ों को खोज करने में चीन आगे है, तो ऐसा ऐसा करने वाला, कारनामा करने वाला देश चीन है, ठीक है। ईस्ट का ना, नाम दिया है, उसका नाम क्या दिया है? EAST, E A S T, experimental advance super conducting tokamak. मैं आपको पहले पिक्चर दिखाता हूँ फिर इसके बारे में बताता हूँ। ये है वो पिक्चर, ये है ओरिजिनल सन सूर्य है और ये जो चीन द्वारा बनाया गया सूर्य है, ठीक है, ये टोकामेक मशीन है, ये टोकामेक मशीन है जो सूर्य की तुलना में 10 गुना ज़्यादा तापमान उत्पन्न करता है, 10 गुना ज़्यादा तापमान उत्पन्न करता है। और ये जो है सो 70 मिलियन, 70 मिलियन सेंटीग्रेड तापमान जो है सो उत्सर्जन कर सकता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि कितना तापमान उत्पन्न कर सकता है, तो 70 मिलियन सेंटीग्रेड तापमान उत्पन्न कर सकता है। ठीक है, चलिए चलते हैं अब सवाल की तरफ। तो इसका सही जवाब क्या है? चीन। चीन जो है so experimental advance super conducting tokamak जो है सूर्य का निर्माण किया है और ये कृत्रिम सूर्य है, ठीक है, आर्टिफिशियल। अब चलिए चीन के बारे में मैं आपको बताता हूँ मैप में, सॉरी मैप नहीं है तो इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। अब बताता हूँ कि चीन, चीन की राजधानी कहाँ है? बीजिंग। चीन की राजधानी बीजिंग है और इसकी मुद्रा रेमेनबी है। चीन की मुद्रा क्या है? रेमेनबी है। चलिए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। ये रहा आपके सामने छठा सवाल, किस राज्य ने student startup and innovation policy 2.0 launch की है? ठीक है, तो आपके सामने ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, बिहार। तो इसका सही जवाब है गुजरात। गुजरात है जो student startup and innovation policy शुरू की है। ये पॉलिसी किस बारे में बताता है? तो फायदा है, तो ये पॉलिसी जो है सो विद्यार्थियों के बीच नवाचार को बढ़ावा देने के लिए, विद्यार्थियों के बीच इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए, नई नई चीज़ों की खोज करने के लिए, जिसमें उसको एक वित्तीय सहायता के रूप में बीस हज़ार रुपया प्रति स्टूडेंट के रूप में दिया जाएगा, ताकि वो नवाचार की ओर अपना रुख बदल सकते, नवाचार की ओर अपना ध्यान को आकर्षित कर सके। इसलिए जो है गुजरात सरकार ने student startup and innovation policy शुरू की है। और इस पॉलिसी के फ़ायदा केवल ट्वेल्व, केवल नाइन से ट्वेल्व के छात्रों को ही मिल पाएगा। ठीक है, ये छा-, ये छात्र इस पॉलिसी का फ़ायदा उठा सकते हैं। चलिए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। यूनेस्को, यूनेस्को की स्थापना, यूनेस्को के बारे में बताते हैं आपको। यूनेस्को की स्थापना 1945 में हुई थी, 1945 में यूनेस्को की स्थापना हुई है। यूनेस्को में भारत के कुल 40 हेरि-, वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं। ठीक है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं, हेरिटेज साइट हैं, जिसमें से नवीनतम जो है सो धोलावीरा है। नवीनतम जो बना है वो कौन सा हेरिटेज साइट है? धोलावीरा। धोलावीरा जो गुजरात में है। धोलावीरा कहाँ है? गुजरात में। और चौदह जो है, चौदह जो है अमूर्त धरोहर साइट है, अमूर्त धरोहर साइट है। अमूर्त धरोहर साइट किसको बोलते हैं? मीन्स जिसको हम देख सकते हैं और ना ही छू सकते हैं, केवल फील कर सकते हैं, उसको अमूर्त धरोहर बोलते हैं। और इसमें शामिल होने वाला नवीनतम जो अमूर्त धरोहर साइट है वो दुर्गा पूजा है। दुर्गा पूजा जो है, जो पंजाब का ये पूजा फेमस है, इसको जो है अमूर्त धरोहर की सूची में शामिल हुआ है और ये चौदहवां है। तो फिर बता दें कि भा-, भारत में कुल वर्ल्ड हेरिटेज साइट कितने हैं? 40, जिसमें से नवीनतम जो है सो धौलावीरा है। और कुल अमूर्त धरोहर साइट कितने हैं? 14, जिसमें जो नवीनतम जो शामिल हुआ है वो पश्चिम बंगाल का दुर्गा पूजा। चलिए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। ये रहा आपके सामने नवा सवाल, नौवां सवाल क्या है? 9 जनवरी 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीर बाल दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की है। ठीक है, तो प्रधानमंत्री द्वारा जो है सो वीर बाल दिवस मनाए जाने की घोषणा की है। ठीक, तो वो दिवस कब मनाया जाएगा? तो आपके सामने ऑप्शन है 26 दिसंबर, 26 नवंबर, 22 सितंबर और 25 जनवरी। तो इसका सही जवाब है 26 दिसंबर। 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस के रूप में मनाया जाएगा। तो क्यों मनाया जाएगा? क्योंकि वीर बाल दिवस बता दें आपको, गुरु गोविंद सिंह के, गुरु गोविंद सिंह के जो चार पुत्र थे, जिसको शहजादे के रूप में, शहजादे के रूप में मनाया जाना जाता था, वो जो है सो अपने अन्याय के खिलाफ लड़ते लड़ते अपने जान न्योछावर कर दिए। ऐसा माना जाता है कि, ऐसा कहा जाता है कि उनके धर्म ना परिवर्तन करने के लिए इन्हें चार, इन चारों को दीवारों पर जिंदा चुनवा दिया गया था। ठीक है, इसलिए प्रधानमंत्री ने वीर बाल दिवस के रूप में 26 दिसंबर को मनाए जाने की घोषणा की है। और ऐसा ये 9 जनवरी को ही क्यों घोषणा किया? क्योंकि 9 जनवरी को ही गुरु गोविंद सिंह की जयंती है, इसीलिए प्रधानमंत्री ने इस दिन वीर बाल दिवस मनाए जाने की घोषणा की और वो दिवस जो है सो 26 दिसंबर से मनाया जाएगा। ठीक है, आई होप ये सवाल आपको समझ में आया होगा, वीर बाल दिवस। ठीक, चलिए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। ये रहा आपके सामने आठवां सवाल, रक्षा मंत्री ने किस देश में भारत के पहले बहुआयामी साहसिक खेल अभियान शुरू किया है? बहुत ही प्यारा सवाल है। भारत जो है, भारत के बाहर, ठीक है, विश्व में पहली बार जो बहुआयामी खेल अभियान शुरू किया है, और वो कौन सा देश है? तो आपके सामने ऑप्शन है नेपाल, मालदीव, फ्रांस, भूटान। तो इसका सही जवाब है फ्रांस। फ्रांस में जो है सो भारत पहले बहुआयामी साहसिक खेल अभियान शुरू किया है। चलिए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। ये रहा फ्रांस। फ्रांस थोड़ा जूम करके मैं इसको दिखाता हूँ। ये रहा फ्रांस, ये पूरा फ्रांस है, ये पूरा एरिया क्या है, फ्रांस है। और फ्रांस की राजधानी ये रही पेरिस, फ्रांस की राजधानी फेरी पेरिस। और ये लियोन, लियोन में मैं आपको बताया था F A T F financial action task force का मुख्यालय कहाँ है? लियोन में है, फ्रांस में। और लियोन की लियोन के राष्ट्रपति कौन है? इमेन, इमैनुएल मैक्रोन लियोन के राष्ट्रपति है। चलिए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। ये रहा आपके सामने नवा सवाल, सीरियम द्वारा जारी report on report on time प्रदर्शन सूची में कौन सा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा प्रथम स्थान हासिल किया है? तो पहले ये रिपोर्ट के बारे में बताते हैं, ये रिपोर्ट है क्या। तो सीरियम जो है, सीरियम एक रिपोर्ट जारी किया है, ठीक है। और वो कैसा रिपोर्ट जारी किया है? Report on time, report on time जो ये रिपोर्ट किस लिए जारी किया है? क्योंकि कौन सा जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है अपने समय पर प्रस्थान किया है, उड़ान भरा है और टेक ऑफ किया है और लैंड किया है, ये उस संबंधित से ये रिपोर्ट जो है सो सीरियम द्वारा जारी किया गया। और इसमें कौन सा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा पहले स्थान पर आया है? तो मियामी, मियामी हवाई अड्डा जो है अमेरिका का, यूएस का है, ये यूएसए का है, ये पहले स्थान पर आया है। और चेन्नई हवाई अड्डा जो भारत का है ये आठवें स्थान पर आया है। भारत का चेन्नई हवाई अड्डा कितने स्थान पर आया है? आठवें स्थान पर। तो फिर मैं आपको बता दूं कि सीरियम जो एक रिपोर्ट जारी किया है, रिपोर्ट ऑन टाइम प्रदर्शन, इसमें सब बताया कि कौन सा हवाई अड्डा में जो प्लेन है वो टाइम पर टेक ऑफ किया है और लैंड किया है, उस संबंध में ये रिपोर्ट है, जिसमें से चेन्नई हवाई अड्डा भारत का आठवें स्थान पर है और मियामी हवाई अड्डा जो यूएसए का है वो प्रथम स्थान पर है। ये रहा आपके सामने दसवां सवाल। अंतर हाल ही में प्रधानमंत्री की पंजाब दौरे के दौरान हुए रक्षा चूकों की जांच के लिए किसकी अध्यक्षता में एक कमेटी का गठन किया गया है? तो अभी मैंने आपको बताया था हाल ही में कि प्रधानमंत्री जो भटिंडा जा रहे थे अपनी रैली में, जो कि किसी कार बारिश की वजह से उसके नहीं जा पाए और बाय रोड जाने का फैसला किया, जो उसके फ्लाईओवर पर उसका काफिले को रोक दिया गया था, प्रधानमंत्री की काफिले को 20 मिनट के लिए लगभग। तो उसी के लिए माना जाता है कि इसमें उसकी सुरक्षा में चूक हुआ है, ब्लू बुक के नियमों का उल्लंघन हुआ है, इसीलिए उसकी जांच के लिए एक कमेटी का गठन किया गया है, जिसकी अध्यक्षता जो है सो सुधीर कुमार सक्सेना करेंगे और इसका रिपोर्ट जो है गृह मंत्रालय को सौंपेंगे कि ऐसा क्यों हुआ। ठीक है, तो मैंने आपको पिछले कक्षा में भी बताया था, पिछले क्लास में, कि प्रधानमंत्री जो होते हैं वो V V I पर वी वी I P होते हैं, V V I P very very important person. इसकी सुरक्षा की जो जिम्मेवारी होती है वो एस पी जी के पास होती है, स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के पास होती है। और किसी कारणवश जो है सो इसकी सुरक्षा में चूक होने की वजह से इसको इसको जो किसी तरह से वहाँ से लाया गया था वापस। और इन सभी के जो बारे में प्रधानमंत्री की सुरक्षा का जो उल्लेख होता है वो ब्लू बुक में लिखा होता है, ब्लू बुक में। और ऐसा माना जाता है कि इसका उल्लंघन हुआ है, इसीलिए इसकी जांच के लिए कमेटी का गठन हुआ है, जिसकी अध्यक्षता सुधीर कुमार सक्सेना करेंगे। चलिए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। और ये रहा कुछ महत्वपूर्ण समितियां जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसको स्टार लगा के आप नोट कर लेना कि ये जो समितियां के बारे में पूछे जाता है। ठीक है, नरसिम्हन समिति, नरसिम्हन समिति का संबंध किससे है? तो बैंकिंग रिफॉर्म से, बैंकिंग बैंकिंग रिफॉर्म से, बैंकिंग सुधार से किसका संबंध, कौन सी समिति? तो नरसिम्हन समिति। सहकारिया आयोग, सहकारिया आयोग का संबंध केंद्र और राज्य से, केंद्र और राज्य से संबंध सहकारिया आयोग का है। ठीक है, सरकारी आयोग का संबंध केंद्र और राज्य से। शिवरमन समिति का संबंध किससे? तो शिवरमन समिति के सिफारिश पर नाबार्ड की स्थापना हुई थी। नाबार्ड की स्थापना शिवरमन समिति के सिफारिश पर हुई थी। ठीक है, और कब हुई थी? उन्नीस सौ बेरासी में। नाबार्ड की स्थापना उन्नीस सौ बेरासी में हुई थी और इसका पूरा नाम है national bank for agriculture development. ये जो है कृषि से संबंधित बैंक है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ बेरासी में वो थी शिवरमन समिति के सिफारिश पर। ठीक है, अगला सवाल है उर्जित पटेल समिति। उर्जित पटेल समिति का संबंध है महंगाई से। किससे? महंगाई से। इसका लक्ष्य है कि महंगाई दर कितना होना चाहिए? Four plus minus two percent, means दो से लेकर छः परसेंट के बीच में जो है सो महंगाई दर होना चाहिए। ये इस समिति का लक्ष्य है। ठीक है, ये रहा आपके सामने अंतिम सवाल। अब आज के सवाल यहीं समाप्त करते हैं और फिर मिलते हैं आपके साथ अगली कक्षा में। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू. और अगर यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अगर अच्छा लगा तो दूसरों के पास ज़रूर शेयर करें और हमें सपोर्ट करें और कमेंट ज़रूर करें, जिससे मेरा मनोबल बढ़े और मैं आपके लिए और अच्छे अच्छे वीडियो बना के लेके आऊँ। और अगर यदि और किसी टॉपिक में आपको प्रॉब्लम हो, जीके हो, करंट हो, तो उससे के बारे में बताएं कमेंट सेक्शन में, मैं आपको उससे संबंधित वीडियो लेके आऊँगा। चलिए, थैंक यू, धन्यवाद।